Hello my dear students, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज का टॉपिक Klinefilter syndrome के बारे में बात करेंगे। Klinefilter syndrome, ठीक है, जिसके बारे में हम कहेंगे सबसे पहला point description given by, first given by H F Klinefelter in 1942। 1942 में Klinefilter syndrome के बारे में डिस्क्रिप्शन देने वाले वैज्ञानिक का नाम था एच एफ Klinefelter, ठीक है। दूसरा पॉइंट कहेंगे ये जो Klinefilter syndrome है किसमें होते हैं, तो अकर्स इन मेल, किसमें, तो मेल में होंगे। अब देखिए मेल के केस में मेल में फीमेल के जैसा कैरेक्टर अपीयर होता है, ठीक है। तो in male female like character, female like character appears, female like character appears, so male is also known as, किस नाम से जानेंगे, तो हम कहेंगे फेमिनाइज्ड मेल। देखिए नॉर्मली ये जो Klinefilter syndrome है जिसको आप गे के नाम से भी जान सकते हैं, आल्सो नॉन एज गे, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये कहेंगे कि in normal condition in male chromosome number जो होगा क्या, तो 44A autosome plus X Y ये होते हैं, ठीक है। But in case of Klinefelter syndromes 44A plus X X Y यानी ओवरऑल हम ये कह सकते हैं या तो एडिशनल बोलिए या हम क्या कहेंगे, एक्स्ट्रा बोलेंगे। तो एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोजोम का प्रेजेंटेशन किसमें, Klinefilter syndrome में होता है। ठीक है, तो याद रखना है कि इन नॉर्मल कंडीशन मेल का जो क्रोमोजोम नंबर होगा 44 A plus X Y, but in case but in Klinefelter syndrome 44 A autosome और एक्स एक्स वाई, यानी एक्स्ट्रा क्या है, एक्स क्रोमोजोम प्रेजेंट है। ठीक है, अब देखिए एक्स और वाई, ये जो एक्स और वाई है ये किसको बताता है, तो हम कहेंगे मेल को, और ये एक्स और एक्स किसको बताता है, तो फीमेल को। तो मेल और फीमेल दोनों का कैरेक्टर इसमें प्रेजेंट है, किसमें, Klinefilter syndrome के केस में। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये कहेंगे कि Klinefilter syndrome जो है, जिसको सेक्स क्रोमोजोमल एबनॉर्मलिटी के नाम से भी जानेंगे। क्या भाई, तो हम यहाँ पे थोड़ा इसको इरेज कर दें, तो इसमें हम ये कहेंगे सेक्स क्रोमोजोमल एबनॉर्मलिटी, इस नाम से भी हम जानेंगे किसको, Klinefilter syndrome को। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये कहेंगे in Klinefelter syndrome number of chromosome कितना होगा, नंबर ऑफ क्रोमोजोम कितना, 47, क्योंकि एक्स्ट्रा क्या आता है, एक्स क्रोमोजोम एक्स्ट्रा आता है, और नॉर्मल कंडीशन में two N equal to forty six होते हैं, और यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोजोम आ गया तो टू एन प्लस वन यहाँ पे कितना हो जाएगा, 47 क्रोमोजोम। ये नॉर्मल Klinefilter syndrome के केस है। अगर इसी केस में हम देखेंगे एक्सट्रीम कंडीशन ले लेते हैं, एक्सट्रीम कंडीशन किसका, Klinefilter syndrome का, तो इसमें कहेंगे 44 A autosome plus X X X Y, 44 A autosome plus X X X X Y, यानी इसमें कितना क्रोमोजोम हो जाएगा, 44, 45, 46, 47, 48। इसमें 44 के बाद 45, 46, 47, 48, 49। तो एक्सट्रीम केस में यह होता है, यहाँ पे एडिशनल दो एक्स क्रोमोजोम है, यहाँ पे भी सॉरी यहाँ पे एडिशनल तीन एक्स क्रोमोजोम प्रेजेंट है, और यहाँ पे एडिशनल कितना एक्स क्रोमोजोम है, दो। ठीक है, अगला पॉइंट यहाँ पे हम कुछ सिम्टम के बारे में बात करेंगे। किसका सिम्टम, तो Klinefilter syndrome के बारे में आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, देखिए सिम्टम जो होता है, सिम्टम्स Klinefilter syndrome का, तो सबसे पहला पॉइंट है कि हम ऐसा कहेंगे कि स्मॉल टेस्टिस और साथ में small penis, secondary sex organ जो है मेल का वो क्या होता है, छोटा हो जाता है, क्योंकि प्राइमरी सेक्स ऑर्गन तो टेस्टिस है, क्योंकि स्पर्म बनाने का काम करता है। दूसरा पॉइंट कहेंगे स्टेराइल नेचर का होंगे वो मेल, जिसमें loss of fertility power, fertility power क्या हो जाएगा, लॉस हो जाता है। हम इसको एक और नाम से जानेंगे, गैनेकोमास्टिया। गैनेकोमास्टिया, गैनेकोमास्टिया में क्या होता है कि जो ब्रेस्ट होते हैं वो इनलार्ज हो जाते हैं। किसका, तो मेल का। तो मेल का ब्रेस्ट इनलार्ज होना गैनेकोमास्टिया कहलाता है। फिर अगला कहेंगे लेस हेयर्स ऑन बॉडी, उनके शरीर के ऊपर बाल कम होंगे, just like a female, female के जैसा, जैसे फीमेल के बॉडी पे बाल क्या होते हैं, कम होते हैं, ठीक है। और वॉइस जो होगा उसका हाई पिच होगा, हाई पिच वॉइस, उसका जो आवाज़ होंगे फीमेल के जैसा होंगे, सुरीली आवाज़ होगा, ठीक है। अगला पॉइंट ये कहेंगे कि लॉन्ग लिम्स, उनका जो पैर होगा वो क्या होगा, बड़ा होगा, लॉन्ग लिम्ब और नॉक नी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिससे उनका जो घुट-, घुटना होगा वो आपस में क्या हो जाएंगे, दोनों एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक होंगे, इसी को बोलते हैं नॉक नी, ठीक है। ये अगला पॉइंट कहेंगे हम जिसमें कि less muscle mass, less muscle mass. अगला पॉइंट कहेंगे वीक बोन, उनका जो हड्डी होगा वो काफ़ी कमज़ोर होते हैं, वीक बोन। और साथ में कहेंगे कि उनका जो एनर्जी लेवल होता है वो काफ़ी कम होंगे, लोअर एनर्जी लेवल, ठीक है। तो हमने कहा इसका symptom small testis, small penis, sterile nature, loss of fertility power, gynaecomastia जिसका मतलब होता है इनलार्ज, हाँ, इनलार्ज ब्रेस्ट, ब्रेस्ट का साइज क्या होंगे, बड़ा हो जाएंगे। Less hairs on body, high pitch voice just like a female, long limbs, knock knees, less muscle mass, weak bone और लोअर एनर्जी लेवल। साथ साथ एक दो लक्षण और है, उसको भी हम यहाँ पे आपको नोट करवा देते हैं, ठीक है। वो क्या है, मेंटलिटी यानी मेंटल रिटार्डेशन हो जाता है उसका, मेंटल ग्रोथ क्या होते हैं, कम हो जाते हैं, मेंटल रिटार्डेशन। और एक इंटरेस्टिंग पॉइंट अब याद रखेंगे, अगर कोई फीमेल प्रेगनेंसी कंसीव करती है जिसमें अगर अप टू 500 लड़के जन्म लेते हैं, उसमें से एक बच्चे जो होते हैं किस नेचर का हो जाता है, Klinefilter नेचर का होता है। तो हमने लिखा one by five hundred male birth rate, मतलब 500 में एक बच्चे को क्या होते हैं, Klinefilter syndrome होता है, ठीक है। अगला पॉइंट बात करेंगे भी हार्मोन लेवल को देखेंगे। तो हार्मोन लेवल में देखेंगे हम हार्मोन लेवल, हमने पहले ही बताया था follicular stimulating hormone F S H, उसका लेवल क्या होता है, F S H level high, ठीक है। दूसरा कहेंगे लो लेवल ऑफ किसका, एंड्रोजन, जो मेल सेक्स हार्मोन है उसका लेवल क्या होंगे, लो होंगे। एक बात याद रखिएगा, ऐसे मेल जो Klinefilter syndrome है, जिसको जो Klinefilter जिसको गे जिसको बोलते हैं अपनी भाषा में, उसमें चांस जो है किसका chance, chances of breast cancer and osteoporosis is more, मतलब वैसे मेल जिनको जो Klinefilter syndrome की शिकार है, जिसमें ब्रेस्ट कैंसर होने का चांस जो है, कैंसर होने का चांस और ऑस्टियोपोरोसिस होने का चांस क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ पॉइंट हमको थोड़ा सा उसका कंक्लूजन देखना होगा। तो हम ये कहेंगे इन केस ऑफ मेल जो Klinefilter syndrome के नेचर के हैं, इसमें बार बॉडी ये बोलिए या आप इसी को सेक्स क्रोमेटिन बोलिए, सेक्स क्रोमेटिन, इसका संख्या कितना होता है, है ना, नंबर 1।
टर्नर सिंड्रोम में बार बॉडी की संख्या क्या होते हैं? ज़ीरो। बार बॉडी की संख्या Klinefilter syndrome कितना होंगे? वन। हमने पहले ही बताया था बार बॉडी के बारे में, जिसको आपके सेक्स क्रोमेटिन के नाम से जानेंगे, कि in case of female having X X two X chromosomes, one X chromosome is deeply coloured, that is heterochromatic in nature. तो एक एक्स क्रोमोजोम जो हेट्रोक्रोमैटिक नेचर का होता है, हेट्रोक्रोमैटिक नेचर के जो होते हैं, उसी क्रोमोजोम को बार बॉडी यानी सेक्स क्रोमेटिन के नाम से जानते हैं। नॉर्मल जो फीमेल है, तो नॉर्मल फीमेल में एक्स एक्स होते हैं क्रोमोजोम, जिसमें एक्स एक्स संख्या कितना है? दो। तो इसका फॉर्मूला तो बार बॉडी निकालने का एन एक्स माइनस वन, जहाँ पे है ना, ये फॉर्मूला किसका है, फाइंड आउट करना, बार बॉडी निकालना है इसका। यहाँ पे एन क्या है, नंबर ऑफ एक्स क्रोमोजोम, यहाँ पे नंबर ऑफ एक्स क्रोमोजोम कितना है in case of normal female two और माइनस वन, यानी कितना हो गया one. In case of male, तो मेल के बारे में बात करेंगे, एक्स वाई क्रोमोजोम होते हैं, ये एक्स का संख्या कितना है वन और minus one equal to zero. तो बार बॉडी की संख्या नॉर्मल मेल में कितना होंगे जीरो। लेकिन Klinefilter syndrome के बारे में बात करेंगे, Klinefilter syndrome के बारे में, तो इसमें जो बार बॉडी होगा उसका लेवल कितना हो गया, तो इसमें X X Y extra X chromosome, तो एक्स क्रोमोजोम कितना टू और माइनस वन कितना हो जाएगा वन। तो बार बॉडी निकालने का फॉर्मूला ये, यहाँ से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट ये कहेंगे कि Klinefilter syndrome के केस में नंबर ऑफ क्रोमोजोम कितना होता है फोर्टी सेवन, ठीक है, तो forty seven X X Y, ठीक है। तो इस तरीके से हमने अभी देखा, हमने समझा कि जो क्रोमोजोमल डिसऑर्डर है, डाउन सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम और Klinefilter syndrome, आप इसको तीनों को नोट बना सकते हैं और उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। आप समझ गए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साझा कीजिए, ठीक है। Thanks.